नमस्कार, आज हम लोग बात करेंगे कंजंक्टिवाइटिस के बारे में। आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा अगर हम कंजंक्टाइवा के बेसिक एनाटॉमी को समझ लें तो क्या-क्या चेंजेस होंगे कंजंक्टिवाइटिस के मामलों में, उसको फील कर पाना आसान हो जाएगा। हम यहाँ पर देखेंगे किस तरीके से इम्यूनोलॉजिकल रिस्पॉन्सेज होंगे जो कंजंक्टिवाइटिस के मामलों में देखने को मिलेंगे। इसको समझने के लिए हमें इन्फ्लेमेशन की वो सारी घटनाएं, वो इम्यूनोलॉजिकल जो प्रोसेस चल रहे होते हैं, उन सारी घटनाओं को एक बार यहाँ पर दोबारा पढ़ने का मौका मिलेगा। हम जब बात करेंगे ALLERGIC CONJUNCTIVITIS के बारे में तो उसमें देखेंगे टाइप 4 हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शंस के रिस्पॉन्स कैसे होते हैं। हम यहीं पर देखेंगे Vernal Keratoconjunctivitis के मामलों में टाइप 1 हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन का क्या रिस्पॉन्स होगा। तो इन सारी चीज़ों के बारे में हमें पढ़ने का मौका मिलेगा और यहाँ पर हम फार्माकोलॉजिकल बेसिस पर उन सारी घटनाओं को देखने की कोशिश करेंगे कि जब कोई एलर्जन आता है तो किस तरीके से हमारी बॉडी उसके अगेंस्ट एक्सेसिव जब रिस्पॉन्स पैदा करती है तो फिर इन्फ्लेमेटरी प्रोसेस होती है। उन सारी चीज़ों को हम एक बार स्टेप बाय स्टेप देखेंगे और किस तरीके से हम उस प्रोसेस को फार्माकोलॉजिकल बेसिस पर रोक सकेंगे, ये सारी चीज़ें आज हमें कंजंक्टाइवा के इस टॉपिक में देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आज हम ALLERGIC CONJUNCTIVITIS को ही कवर करेंगे, उसके बाद बाकी सारे कारणों को भी देखेंगे। तो यहाँ पर कंजंक्टाइवा होता क्या है और कितने पार्ट्स हैं, आप सीधे तौर पर देख सकते हैं। ये सुपीरियर पैल्पेब्रल कंजंक्टाइवा के हिस्से को यहाँ पर दिखाया गया है। ये एक thin semi transparent mucous membrane की कवरिंग होती है जो हमारे इनर सरफेस, आप यहां पर देख सकते हैं इनर सरफेस ऑफ आईलिड को और व्हाइट पार्ट ऑफ स्क्लेरा को, यानी आईबॉल के व्हाइट पार्ट को ये कवर करता है। तो जो व्हाइट पार्ट को कवर करने वाले कंजंक्टाइवा का रिप्रेजेंटेशन होता है उसे हम बल्बर कंजंक्टाइवा कहते हैं। देखिए ये स्क्लेरा के लेवल पर है, जबकि इनर सरफेस ऑफ आईलिड पर ट्रांसपेरेंट म्यूकस मेम्ब्रेन की कवरिंग जो हम यहां पर देख पा रहे हैं वो इंफीरियर पैल्पेब्रल कंजंक्टाइवा का हिस्सा है। इसके साथ ही साथ कॉर्नर्स पर हमें कंजंक्टाइवल फॉर्निक्स के बारे में पढ़ने का मौका मिलेगा। हम इतना डिटेल में क्यों बात कर रहे हैं, क्योंकि हमें आगे डिस्कशन करना है किस तरीके से किस कॉर्निया, कंजंक्टाइवा, कौन सा पार्ट किस तरीके से इन्वॉल्व होगा और इन्फ्लेमेटरी प्रोसेस वहां पर कैसे आगे बढ़ेंगे। तो कंजंक्टाइवा की जो बेसिक स्ट्रक्चर जिस पर हमने डिस्कस किया वो एक thin semi transparent mucous membrane थी जो इनर सरफेस ऑफ आईलिड को कवर किए हुए थी और व्हाइट पार्ट ऑफ आईबॉल जिसे हम स्क्लेरा कहते हैं उसको भी कवर किए हुए था। इसके कितने कंजंक्टाइवा के पार्ट हमने देखे तो एक पैल्पेब्रल पार्ट देखा जो इनर सरफेस ऑफ आईलिड को कवर किए हुए था। इसमें ऑर्बिटल, टार्सल और मार्जिनल 3 पार्ट्स होते हैं। अभी हम इसके बारे में बात करेंगे। हमने सीधे तौर पर पैल्पेब्रल का नाम लिया था, उसको हम फर्दर 3 टाइप से डिवाइड कर सकते हैं। जैसे आप देखें ये जो हमारे आई की आप समझ सकते हैं इनर जो पोर्शन होता है उसमें एक थिन म्यूकस मेम्ब्रेन की कवरिंग होती है, उसको पार्ट वाइज 3 अलग अलग नाम दिए गए हैं। क्या नाम है? ऑर्बिटल या ऑर्बिटल, टार्सल, मार्जिनल, इतने पार्ट्स अभी हम दिखाएंगे। फिर बल्बर जो व्हाइट पार्ट ऑफ आईबॉल जिसे स्क्लेरा कहते हैं उसके ओवर जो पाया जाता है। इसके अलावा कंजंक्टाइवल फॉर्निक्स जो मैंने आपको बताया यहाँ पर इस हिस्से पर दिखाने का प्रयास किया था। तो ए बी, आप देखें ये अपर पैल्पेब्रल पार्ट था, ये लोअर पैल्पेब्रल पार्ट था और यहाँ पर ये बल्बर पार्ट है और यहाँ पर कंजंक्टिवल फॉर्निक्स का पार्ट। कॉर्निया ये प्यूपिल और आइरिस को कवर किया हुआ था और इस हिस्से में, इन सारे हिस्सों में हम कंजंक्टिवा के डिफरेंट पार्ट्स के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। जिस पैल्पेब्रल का मैंने नाम लिया था तो उसमें अपर साइड में अगर दिखाने का प्रयास करें तो ये पहला जो पैल्पेब्रल, जिसे हमने कहा कि ये पूरी तरीके से इनर सरफेस ऑफ आईलिड पर इसकी प्रेजेंस होती है, जिसको फर्दर हम थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। बल्ब, ऑर्बिटल, यहाँ पर देखें ऑर्बिटल इस पार्ट को कहते हैं, टॉर्सल इसके थोड़ा सा नीचे, और मार्जिनल, आप इस नाम को याद रखेंगे। तो ऑर्बिटल, टॉर्सल एंड मार्जिनल, ये नाम हमने आपके सामने डिस्कस किया था। यहाँ पर सुपीरियर फॉर्निक्स होता है, आप ऊपर की ओर देखें, और ये बल्बर कंजंक्टिवा का पार्ट इधर की ओर दर्शाया गया है। हिस्टोपैथोलॉजिकल स्ट्रक्चर मीन्स, uh, हिस्टोलॉजिकल स्ट्रक्चर की जब बात करेंगे तो यहाँ पर जो पैथोलॉजिकल चेंजेस होंगे उसको अच्छी तरीके से समझने के लिए हिस्टोलॉजिकल स्ट्रक्चर की मदद लेनी पड़ेगी। तो उसके लिए हम देख रहे हैं यहाँ पर इसकी एपिथेलियल लेयर को और उसके नीचे स्ट्रोमल लेयर को। एपिथेलियल लेयर ये होती कैसी है? स्ट्रेटिफाइड होती है, मल्टीपल लेयर में होगा, लेकिन ये नॉन केराटिनाइज्ड एपिथेलियम की लेयर होती है। नीट में यह क्वेश्चन पूछा गया है। Stratified squamous non keratinised epithelium की लेयर होती है और उसी से जस्ट नीचे स्ट्रोमा की लेयर होती है। उस स्ट्रोमा के लेयर में एक एडिनॉइड लेयर होता है जिसमें लिम्फोसाइट्स होते हैं। तो ये इन्फिल्ट्रेट होकर के जब इम्यूनोलॉजिकल रिस्पॉन्सेज होते हैं तो इस समय उसका महत्व बढ़ जाता है एडिनॉइड लेयर का। इसी के नीचे होता है फाइब्रस लेयर, जहां पर कोलेजिनस इलास्टिक फाइबर्स, वेसल्स और नर्व्स यहां पर देखने को मिलेंगी। जब कभी भी यहां पर चेंजेस होंगे तो इनके लेयर्स में पैथोलॉजिकल जो इन्वॉल्वमेंट होगा और उसके कारण बॉडी का किस तरीके से रिएक्शन होगा, वो सारे चेंजेस इसी लेयर के आसपास हमें देखना होगा। यहाँ पर गॉबलेट सेल्स होते हैं जो म्यूकस को इन्फ्लेमेशन के दौरान सिक्रीट करते हैं। इसकी टीयर फिल्म जो इसके बाहर पाई जाएगी, उसकी टीयर फिल्म जो यहाँ पर पाई जाती है वो एक्चुअल में थ्री लेयर्ड होती है, जो कॉर्निया और कंजंक्टिवा को कवर किए हुए होगा। तो यहाँ पर जो एपिथेलियम के ऊपर टीयर की फिल्म होती है, एक तरीके से ल्यूब्रिकेशन का काम करती है, वो एक्चुअल में कॉर्निया और कंजंक्टिवा के ऊपर देखने को मिल जाती है, जिसमें ऑयली लेयर, वाटरी लेयर और म्यूसिन की लेयर होती है। जो म्यूसिन लेयर होती है उस म्यूसिन को प्रोड्यूस करने के लिए goblet cells, glands of Manz और क्रिप्ट्स ऑफ हेनले का अपना एक इंपॉर्टेंस होता है। ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस एक कल्पना करना है, कुछ dynamic three layered tear film होती है। अब बात करते हैं कंजंक्टिवाइटिस की, यानी कंजंक्टिवा में इन्फ्लेमेशन अगर होता है तो कितने कारणों से हो सकता है। खासतौर पर अगर देखा जाए तो कंजंक्टिवा का जब इन्वॉल्वमेंट होगा तो हो सकता है प्रॉपर इन्फेक्शन हो, हो सकता है वहां पर किसी एलर्जन के अगेंस्ट बॉडी का रिस्पॉन्स रहा हो जिसके कारण कंजंक्टिवाइटिस हो जाए, हो सकता है कोई ट्रॉमा रहा हो इसकी वजह से ऐसा हुआ हो। और आप जानते हैं जब कभी भी इस तरीके की सिचुएशन होती है तो हमारे पास पैथोलॉजी की वो जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग है जिसमें हम जानते हैं कभी भी किसी भी पार्ट को प्रभावित अगर होता है तो जिसके अगेंस्ट हमारी इम्यूनिटी काम करती है वो तीन ही तरीके से काम करती है। या तो कोई बैक्टीरिया आया होगा तो काम कर रहा होगा हमारी इम्यूनिटी, दूसरा बैक्टीरिया नहीं है लेकिन बॉडी के लिए वो बहुत इरिटेटिंग है, जैसे एलर्जन की बात हम देखते हैं तो ALLERGIC CONJUNCTIVITIS के बारे में जो हम डिस्कस करेंगे तो वहां पर कोई एलर्जन है जो बॉडी को इरिटेट कर रहा है जिसके कारण बॉडी की इम्यूनिटी उसके अगेंस्ट काम करती है। कई बार ऐसा होता है बॉडी की इम्यूनिटी अपने ही पार्ट्स को एलर्जन के तौर पर देखने लगती है। कहीं पर भी जब कभी भी इन्फेक्शंस या एलर्जेंस आउटसाइड के हों या फिर हमारी बॉडी खुद के ही सेल्फ एंटीजेनिक जो प्रॉपर्टीज होती हैं उसकी वजह से इम्यूनिटी के रिस्पॉन्स देखने को मिल रहे हों, तो यही तीन ऐसे कारण होते हैं जो यहां पर भी हमें देखने को मिलेंगे। आप देखेंगे यहां पर इन्फेक्शन का जो पैटर्न होगा, अगर इन्फेक्शियस किसी कारण से हो रहा होगा तो वहां बैक्टीरियल हो सकता है, फंगल हो सकता है या वायरल कॉजेज हो सकते हैं जो कंजंक्टाइवा को प्रभावित करेंगे तो यहाँ के लेयर्स उसके अगेंस्ट अपनी इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स जनरेट करेगी। इसी तरीके से एलर्जेंस के अगेंस्ट हो सकता है, ट्रॉमा के अगेंस्ट हो सकता है। आप इन सारी चीज़ों को अपने दिमाग में बनाए रखें। और जैसा कि मैंने आपसे कहा कि इम्यूनिटी कुछ ही मामलों में कुछ बहुत बेसिक फैक्ट हैं जिनके अगेंस्ट हमारी इम्यूनिटी काम करती है। स्पेक्ट्रम चाहे जितने भी बड़े हम देख रहे हों, लेकिन उसमें इन्फेक्शियस में ही अगर देख रहे हैं तो कितना ज़्यादा होगा। जैसे फंगल अगर कॉजेज की वजह से हमारी बॉडी की इम्यूनिटी उसके अगेंस्ट रिस्पॉन्स कर रही है तो वो उतना ज़्यादा वायलेंट नहीं होता, वहां पर हमें सीरस डिस्चार्ज देखने को मिलता है। जबकि वायरल में या बैक्टीरियल जब इन्फेक्शन होंगे तो उस समय हमारी बॉडी बहुत वायलेंट, बहुत तगड़ा रिस्पॉन्स जनरेट करती है, जिसके कारण म्यूकोप्यूरुलेंट यहाँ तक कि हेमरेजिक रिस्पॉन्सेज भी देखने को मिल सकते हैं। तो किस तरीके का इन्फेक्शन है उसका पैटर्न देख करके भी हम कई बार अनुमान लगा सकते हैं कि बॉडी का इम्यूनिटी किस तरीके से उस पर एक्ट कर रही है और वो साइन के तौर पर हमें देखने को मिल सकता है, सिम्टम के तौर पर देखने को मिल सकता है। तो कंजंक्टिवाइटिस की बात कर रहे हैं तो डिस्चार्ज होगा, जैसा कि मैंने आपसे कहा फंगल वाले मामलों में सीरस यानी वाटरी डिस्चार्ज ज्यादा होता है, जबकि प्यूरुलेंट, एक्यूट प्यूरुलेंट है तो बैक्टीरियल, म्यूकोप्यूरुलेंट म्यूकस के साथ है तो बैक्टीरियल और क्लेमाइडियल। अगर कह रहे हैं हाइपरीमिया तो जैसा कि मैंने आपसे कहा वायरल इन्फेक्शन में भी ये सारी चीजें होती हैं। हेमरेजिक रिस्पॉन्स, हेमरेज, उस तरीके के मामले एंट्रोवायरल, एडिनोवायरल, ट्रॉमा के कंडीशंस में पॉसिबल है। यहाँ पर एंटेरोवायरल की जगह कॉक्सकी वायरस का नाम भी दिया जा सकता है। तो यहाँ नीट में पूछा गया एक बार क्वेश्चन रहा है, does not cause haemorrhages, adenoviruses करते हैं, कॉक्सकी वायरसेस या एंट्रोवायरसेस, ये एक ही चीजें हैं और ट्रॉमा की वजह से भी होता है, लेकिन पैपिलोमा वायरसेस के अगेंस्ट जब हम इसको समझने की कोशिश करेंगे हेमरेजिक कंजंक्टिवाइटिस तो वो यहाँ पर नहीं होगा। अब सवाल ये उठता है कि जब हम माइक्रोबायोलॉजी में वायरोलॉजी के बारे में स्टडी कर रहे थे तो उस चीज़ को यहाँ पर एक बार रिकॉल करने का हमें मौका मिलता है। कैसे? आप एक एक चीज देख सकते हैं। एडेनोवायरसेस के बारे में हमने बात किया था, एंट्रोवायरसेस के बारे में बात किया था। एडेनोवायरसेस के बारे में जब बात किया था तो वहां पर काफी डिटेल में बात हुई थी कि हमें इसको OPHTHALMLOGY में एक बार कनेक्ट करने का मौका मिलेगा। तो यहां पर जब हम वायरल कंजंक्टिवाइटिस पर बात करेंगे तो काफी डिटेल में बात होगी। इतना ही नहीं, इन्फ्लेमेशन जब होता है तो आप जानते हैं स्वेलिंग होगा ही, कंजंक्टाइवा स्वेल कर सकती है और ये वायरल और बैक्टीरियल दोनों ही मामलों में कर सकता है। मैंने कहा फंगस में उतना वायलेंट रिस्पॉन्स बॉडी का नहीं होता, लेकिन एक चीज ध्यान रखना है, प्यूपिल के जो रिएक्शन होंगे वो नॉर्मल होंगे। क्यों? क्योंकि आप समझ सकते हैं आयरिस पर कंजंक्टाइवा का कोई प्रभाव नहीं होता है, तो इस वजह से प्यूपिलरी रिएक्शन यहां पर नॉर्मल होंगे। कोई बहुत बड़ा क्वेश्चन नहीं है। अगर आप नॉर्मल एनाटॉमी समझ रहे हैं तो आप समझ सकते हैं प्यूपिलरी रिएक्शन यहां नॉर्मल होना ही है। लेकिन कुछ मामलों में देखने को मिलेगा infiltration, coloured halos, सब कंजंक्टाइवल स्कैरिंग जैसे मामले। तो यहां नीट में एक बार पूछा गया क्वेश्चन रहा है, कंजंक्टिवाइटिस का फीचर क्या नहीं है। म्यूकॉइड डिस्चार्ज बिल्कुल होता है, बैक्टीरियल या क्लेमाइडियल इन्फेक्शंस के मामलों में, ट्रैकोमा के मामलों में यहां पर हम देखेंगे mucoid discharge. Impaired pupillary reaction नहीं भाई, प्यूपिलर, प्यूपिल पर कोई फर्क नहीं पड़ता है, नॉर्मल रहेंगे। किमोसिस यानी स्वेलिंग ऑफ कंजंक्टाइवा बिल्कुल होता है, ठीक बात है। हेलोज बिल्कुल होता है, कलर्ड हेलोज होते हैं। यहां पर ध्यान रहे कलर्ड हेलोज के कितने कारण हो सकते हैं, तो कंजंक्टिवाइटिस हो सकता है। ग्लाउकोमा के मामलों में भी हम कलर्ड हेलोज के कंडीशंस को देखेंगे, जैसे ओपन एंगल हो चाहे क्लोज्ड एंगल हो, वहां पर कलर्ड हेलोज की कंडीशंस होती हैं। कैटरेक्ट के शुरुआती मामलों में भी हमें कलर्ड हेलोज देखने को मिलते हैं, तो इनिशियल स्टेजेस ऑफ कैटरेक्ट में भी कलर्ड हेलोज के बारे में हम स्टडी करेंगे। तो ये सारी चीजें ध्यान में रखना है। कंजंक्टिवाइटिस में कलर्ड हेलोज होगा, ग्लाउकोमा में होगा, इनिशियल स्टेजेस ऑफ कैटरेक्ट में ये चीजें पॉसिबल है। तो ठीक है, जो नहीं पॉसिबल है कंजंक्टिवाइटिस में वो प्यूपिलरी रिएक्शन इंपेयर्ड नहीं होगा, क्योंकि वहां पर कंजंक्टाइवा का कोई लेना देना प्यूपिलरी रिएक्शन से नहीं होता है। अब कंजंक्टिवाइटिस के मामलों को देखें तो इसमें पैपिलरी कंजंक्टिवाइटिस और फॉलिकुलर कंजंक्टिवाइटिस, तो अब इसमें पैल्पेब्रल और लिम्बल दोनों हिस्से में इसको प्रोमिनेंटली हम देखने को पाते हैं। और फॉलिकुलर वाले जो मामले होते हैं वो फॉर्निक्स मींस फॉर्निक्स के पार्ट में ये ज्यादा प्रोमिनेंट होगा। पेपिलरी कंजंक्टिवाइटिस जब हम कहते हैं तो ये एलर्जिक रिएक्शन के मामलों में आमतौर पर देखने को मिलता है। अगर ये म्यूकोप्यूरुलेंट है तो बैक्टीरियल होगा, जिसमें कॉन्टैक्ट लेंस के इस्तेमाल करने की वजह से म्यूकोप्यूरुलेंट प्रेजेंस देखने को मिल सकता है। यहां पर खासतौर पर पैल्पेब्रल एंड लिम्बल पार्ट यानी अंडर साइड ऑफ द आई में हमें राउंड राउंड पैपिलरी ग्रोथ हमें देखने को मिलेगा, राउंड बम्प्स जिसे हम कह सकते हैं, कुछ इस तरीके से यहां पर कंजंक्टिवाइटिस का रिस्पॉन्स होगा। Under side of the eyelid में इस तरीके की प्रेजेंस, पैपल, पैल्पेब्रल जो पार्ट था कंजंक्टाइवा का वो मेनली यहां पर इन्वॉल्व होगा। सिम्टम्स वाइज हम और साइन वाइज किस तरीके के चेंजेस होंगे। अगर एडिनोवायरस है तो यहां पर देखें हेमरेजिक चेंजेस नजर आ रहा है। बैक्टीरियल में म्यूकोप्यूरुलेंट यहां पर चेंजेस देख रहे हैं। वेरेनल जिसके बारे में भी हमें डिस्कस करना है, ये एलर्जिक रिस्पॉन्स है। आप देखें यहां पर राउंड राउंड से एक ग्रोथ हमें देखने को मिल रहा है। फॉलिकुलर में इंफीरियर फॉर्निक्स के हिस्से में क्लेमाइडिया की वजह से होने वाले कंजंक्टिवाइटिस के इस इमेज में हम देख सकते हैं इंफीरियर फॉर्निक्स के हिस्से को, सुपीरियर फॉर्निक्स के हिस्से को यहां पर देखा जा सकता है। इसके अलावा ये पैल्पेब्रल कंजंक्टिवाइटिस का हिस्सा और यह हिस्सा है बल्बर कंजंक्टिवाइटिस का। तो ये बल्बर कंजंक्टिवाइटिस, ये इंफीरियर फॉर्निक्स और इधर की ओर पैल्पेब्रल कंजंक्टाइवा का। तो ये बल्बर कंजंक्टिवाइटिस अगर होगा तो इस हिस्से में इन्वॉल्वमेंट होगा, आप समझ सकते हैं बल्बर पार्ट है कंजंक्टाइवा का, वो इन्वॉल्व हो रहा होगा। यही इसी तरीके से इंफीरियर फॉर्निक्स के लेवल पर यहाँ पर जो म्यूकस ग्लैंड्स होती हैं वो फॉलिकुलर कंजंक्टिवाइटिस में इन्वॉल्व होती हैं। इंफीरियर फॉर्निक्स फॉलिकुलर कंजंक्टिवाइटिस के मामलों में आमतौर पर इन्वॉल्व होते हुए देखा गया है। तो यहाँ से ये जो देखा गया है ये है इंफीरियर फॉर्निक्स, इधर की ओर है सुपीरियर फॉर्निक्स, जिसे हम लोगों ने यहाँ पर देखा था। पॉइंट बी, बल्बर ये, पैल्पेब्रल ये। तो जैसे ये सुपीरियर फॉर्निक्स है वैसे ही नीचे की ओर इंफीरियर फॉर्निक्स होगा। तो पैपिलरी वर्सेस फॉलिकुलर कंजंक्टिवाइटिस के जो मामले होते हैं कैसे इसको देखेंगे, तो एलर्जी इस तरीके से सोच सकते हैं और बैक्टीरियल ये इसके कारण होंगे। जबकि यहाँ पर सी टी वी का कोड बना करके याद किया जा सकता है, क्लेमाइडिया, कुछ टॉक्सिक मटेरियल और वायरल कॉजेज इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। देखा जाए तो यहाँ पर रेड डॉट्स हमें देखने को मिलेगा, यहाँ पर रेड डॉट्स हमें देखने को मिलेंगे और यहाँ पर व्हाइट नोड्यूल्स बहुत प्रोमिनेंट होते हैं जो लिम्फोसाइट्स के द्वारा यहाँ पर फिल्ड हमें देखने को मिलेगा। जैसा कि मैंने आपको बताया स्ट्रोमल लेयर्स में लिम्फोसाइट्स, और वो अगर ज़्यादा इन्फिल्ट्रेट हो जाते हैं तो ये व्हाइट नोड्यूल्स के तौर पर हमें देखने को मिलेंगे। तो जो फॉलिकुलर था वो कहां पर था? फॉर्निक्स के साइड पर। आप दे, आपने देखा था ना एफ आर एफ जो वायरल और क्लेमाइडियल कॉजेज की वजह, यह पैपिलरी, ये पैल्पेब्रल और लिम्बल, लिम्बस वाले हिस्से में। अभी इसको और अच्छे से हम देखेंगे जब ALLERGIC CONJUNCTIVITIS पर बात करेंगे तो देखेंगे किस तरीके से लिम्बस का इन्वॉल्वमेंट, पैल्पेब्री का इन्वॉल्वमेंट, ये सारी चीजें हम देखेंगे। इस दौरान वाटरी डिस्चार्ज होगा, जबकि अगर म्यूकोप्यूरुलेंट तो बैक्टीरियल कॉजेस। ओवरऑल जिस तरीके से हमने पैथोलॉजी में पढ़ रखा है, कभी भी बॉडी का इम्यूनिटी तभी जगती है जब कोई एलर्जिक रिस्पॉन्स होता है। ये हाइपर सेंसिटिविटी का रिस्पॉन्स जैसा समझा जा सकता है। तो कुछ लोगों के लिए नॉर्मल बात होती है, कुछ लोगों के लिए ये इरिटेटिंग रिस्पॉन्स होता है जिसके कारण ALLERGIC CONJUNCTIVITIS देखने को मिलेगा। इन्फेक्टिव में हम समझ सकते हैं वो बैक्टीरियल हो सकता है, वायरल हो सकता है, बैक्टीरिया में ही खास तौर पर ट्रैकोमा हो सकता है। और एक और एडिशनल टॉपिक यहाँ पर ऑप्थेल्मिया नियोनेट्रम, जिसमें कई सारे इन्फेक्शंस को एक साथ हम देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर फंगल कॉजेज भी हो सकते हैं। इसके अलावा ट्रॉमा के साथ भी इसको कनेक्ट करते हुए हम समझ सकते हैं। अब बात करेंगे हम लोग ALLERGIC CONJUNCTIVITIS की, जिसमें हम Vernal Keratoconjunctivitis को डिटेल में डिस्कस करेंगे, क्योंकि उसी पर आधारित क्वेश्चन पूछा जाता है। और इसमें जितने भी टॉपिक हम डिस्कस करेंगे वो किसी एलर्जन के अगेंस्ट बॉडी का रिस्पॉन्स है, और उसी के पैटर्न को हम दाएं बाएं थोड़ा बहुत देखें तो अलग-अलग लेवल पर उसको क्लासिफाई करने की कोशिश की गई है। हमारा जो टॉपिक है वो Vernal Keratoconjunctivitis, क्योंकि उसी पर बेस्ड क्वेश्चन हमसे पूछे जाते हैं। इन जनरल कंजंक्टिवा जब एलर्जिक रिस्पॉन्स के मामलों में इन्वॉल्व होगा तो वैसे तो हम पढ़ेंगे simple allergic, vernal keratoconjunctivitis, atopic keratoconjunctivitis, giant papillary keratoconj-, giant papillary conjunctivitis, लेकिन उस, उसमें मोर और लेस सिम्टम्स itching का ही होगा, रेडनेस का होगा, ब्लरिंग सेंसेशन का होगा। आप इन्फ्लेमेशन से उसको जोड़ करके देखें वाटरी या सीरस डिस्चार्जेस के मामले हो सकते हैं, माइल्ड photophobia हो सकता है। यहाँ पर साइन के तौर पर एज ए डॉक्टर जब हम देखते हैं तो देखें यहाँ पर जहाँ ऊपर की ओर कंजंक्टाइवा में स्वेलिंग देखने को मिलेगा, आप इस इमेज में इसको अप्रिशिएट कर सकते हैं। रेडनेस होगा, हाइपरीमिया, यहाँ पर पेपिलरी रिस्पॉन्सेज देखने को मिल रहा है। जैसे कि मैंने आपसे कहा था ना पेल्पेब्रल, तो आप देखें ये पेल्पेब्री पर हम देख पा रहे हैं लिम्फोसिटिक इन्फिल्ट्रेशन, जिसकी वजह से ये सारी चीजें देखने को मिल रही हैं। आईलिड्स की एडिमा, पेल्पेब्रिया के उस हिस्से में देखें जहां आईलिड्स के अंडर साइड पर ही तो कंजंक्टाइवा की म्यूकस लेयर होती है जिसमें हम देख रहे हैं पेपिलरी रिएक्शन और आईलिड्स जब ये इन्वॉल्व होगा तो आईलिड्स पूरा पूरा इन्वॉल्व हो जाता है, जिसके कारण एडिमा आईलिड्स में देखने को मिल जाती है। कंजंक्टाइवा पर जो मेन इफेक्ट पड़ेगा, इम्यूनिटी का जो रिस्पॉन्स जो देखने को मिलेगा वो बैक्टीरियल, वायरल और इस एलर्जन की या किसी एलर्जिक कारणों की वजह से इम्यूनिटी का वहां रिस्पॉन्स देखने को मिलता है। तो बैक्टीरियल में किस तरीके से हम पहचानेंगे बैक्टीरियल ओरिजिन का वहां पर इम्यूनिटी का रिस्पॉन्स है या वायरल कॉजेज की वजह से है या एलर्जिक कोई रिस्पॉन्स है, उन सारी चीज़ों को देखने के लिए हम पैटर्न ऑफ डिस्चार्ज को देखेंगे। प्यूरुलेंट डिस्चार्ज है तो वो बैक्टीरियल ही हो सकता है। वायरल में या एलर्जेंस के अगेंस्ट जब बॉडी रिस्पॉन्ड करती है तो प्यूरुलेंट डिस्चार्ज नहीं होता, जो मैंने आपको बताया। रेडनेस अगर वायरल है या बैक्टीरियल है तो काफ़ी ज़्यादा होता है, एलर्जेंस के अगेंस्ट भी होगा। और लिम्फ नोड, लिम्फ नोड की जो स्वेलिंग होगी बिहाइंड द ईयर वो वायरल कंजंक्टिवाइटिस में ज़्यादा एसोसिएटेड होता है। itching के मामले एलर्जिक मामलों में देखने को मिलेंगे। जब ALLERGIC CONJUNCTIVITIS की बात कर रहे हैं तो न सिर्फ आईज में बल्कि दूसरे भी एलर्जन मीन्स एलर्जिक जो रिस्पॉन्सेज होंगे बॉडी में वो भी देखने को मिलेंगे। लाइट की सेंसिटिविटी यहाँ पर ALLERGIC CONJUNCTIVITIS में ज़्यादा देखने को मिलेगा, बाकी इसमें भी हो सकता है। नेजल डिस्चार्ज आप समझ सकते हैं ना, दूसरे बॉडी के पार्ट्स भी प्रभावित होंगे तो नेजल डिस्चार्ज ALLERGIC CONJUNCTIVITIS में देखने को मिलेगा। हमारे लिए जो जरूरी है ALLERGIC CONJUNCTIVITIS में वो Vernal Keratoconjunctivitis है और फैक्टेनुलर केराटोकंजंक्टिवाइटिस है। वैसे तो allergic conjunctivitis simple allergic conjunctivitis होता है, मीन्स एक, एक टाइप होता है, Vernal Keratoconjunctivitis है, एटॉपिक केराटोकंजंक्टिवाइटिस है और जायंट पैपिलरी कंजंक्टिवाइटिस है। एटॉपिक की जब हम बात करते हैं तो वहां पर बड़े लेवल पर बॉडी का इम्यूनिटी का रिस्पॉन्स देखने को मिलता है, जहां ये माना जाता है Vernal Keratoconjunctivitis छोटे बच्चों में जो पैटर्न दर्शाएगा, एडल्ट्स में एटॉपिक केराटोकंजंक्टिवाइटिस का वही पैटर्न देखने को मिलता है। सिंपल ALLERGIC CONJUNCTIVITIS जिसमें किसी खास सीजन में या फिर हो सकता है पूरे साल में ALLERGIC CONJUNCTIVITIS के पैटर्न देखने को मिलते हैं। तो अगर केवल कंजंक्टाइवा इन्वॉल्व हो रहा है तो हम उसे सिंपल ALLERGIC CONJUNCTIVITIS कहते हैं। अगर कॉर्निया और कंजंक्टाइवा दोनों इन्वॉल्व हो रहा है, छोटे बच्चों में है, तो वो Vernal Keratoconjunctivitis और इसी का एडल्ट फॉर्म कह सकते हैं एटॉपिक केराटोकंजंक्टिवाइटिस, यानी एक्सटेंसिव है, कॉर्निया और कंजंक्टाइवा दोनों इन्वॉल्व हो गए हैं, तो बी और सी में कॉर्निया और कंजंक्टाइवा, इसी के लेवल पर एक बड़े लेवल का इम्यूनिटी का रिस्पॉन्स जो जायंट पैपिलरी कंजंक्टिवाइटिस के तौर पर हम पढ़ते हैं। तो हमारा जो टारगेट है वो Vernal Keratoconjunctivitis है, जो बहुत ज़्यादा अंतर नहीं रखता, बस इतना सा समझना है। सिंपल कंजंक्टिवाइटिस में सिर्फ कंजंक्टाइवा इन्वॉल्व हो रहा था, यहाँ पर कॉर्निया प्लस कंजंक्टाइवा इन्वॉल्व, बाकी कोई अंतर नहीं है। अगर आप पढ़ेंगे तो बहुत मामूली सा अंतर होता है। यहाँ तक कि जो ड्रग का पैटर्न है, जो ड्रग्स यहाँ पर दिए जाते हैं, उसमें भी कोई बहुत सारे डिफरेंसेस नहीं होते हैं। तो ALLERGIC CONJUNCTIVITIS में ये सारे के सारे जो पार्ट्स हैं वो आमतौर पर टाइप वन हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन से ही रिलेटेड होते हैं। जब हम बात करेंगे एटॉपिक में तो वहां पर कुछ टाइप फोर हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन का भी रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा। अगर एक्सक्लूसिवली कहा जाए टाइप फोर हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन के मामले तो वो फाइक्टेनुलर केराटोकंजंक्टिवाइटिस में देखने को मिलेगा। ये टाइप फोर हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन का रिस्पॉन्स होता है। क्या होता है आगे बात करेंगे। चलते हैं Vernal Keratoconjunctivitis पे, और यह स्प्रिंग कैटरा कहा जाता है जो कि एक मिजनोमर है। क्यों? क्योंकि यह स्प्रिंग सीजन में नहीं होता है, ये वार्म वेदर में होने वाले कंजंक्टिवाइटिस जिसमें कॉर्निया भी इन्वॉल्व होता है। ये आमतौर पर सेल्फ लिमिटिंग होगा लेकिन बार बार होता है और वार्म सीजन में पीरियोडिकली इसके इंसिडेंसेस देखने को मिलेंगे। तो क्यों इसको सिंपल सीजनल क्यों नहीं कहा गया? सिंपल सीजनल नहीं है, यहाँ कॉर्निया भी इन्वॉल्व है, इसलिए थोड़ा सा एक्सटेंड ज़्यादा है, इसलिए केराटोकंजंक्टिवाइटिस के मामले होने के नाते इसको कहा गया। वरना आप देख सकते हैं सिंपल अगर केवल कंजंक्टाइवा इन्वॉल्व होता तो हम सीजनल ALLERGIC CONJUNCTIVITIS कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर कॉर्निया और कंजंक्टाइवा, तो खैर ये सेल्फ लिमिटिंग होगा लेकिन बार बार होगा। किस एज ग्रुप को होगा? फाइव टू फिफ्टीन ईयर्स में। सेम यही पैटर्न अगर एडल्ट्स में देखने को मिलता है, एडल्ट्स एज ग्रुप में, तो फिर हम क्या नाम देते हैं उसके लिए? एटॉपिक केराटोकंजंक्टिवाइटिस कहते हैं। यहाँ पर जो मामले हैं वो पीडियाट्रिक एज ग्रुप का है, टाइप वन हाइपरसेंसिटिविटी रिएक्शन की वजह से होता है। यहाँ पर आईजीई और मास्ट सेल्स के द्वारा मीडिएटेड रिस्पॉन्स होते हैं। जैसे कि मैंने आपसे बताया ना, यहाँ इम्यूनोलॉजी को एक बार फिर से पढ़ने का मौका मिलेगा। अभी मैं आपको बताने का जब एक्सप्लेन हम करेंगे तो वहां पर देखेंगे किस तरीके से एलर्जन के अगेंस्ट आईजीई और मास्ट सेल्स के वजह से यहाँ पर यह प्रॉब्लम डेवलप होती है और कैसे हम उसको ट्रीट करेंगे, वो उसकी पूरी की पूरी जो सिक्वेंसेस को जान लेंगे तो उसे ट्रीट करना भी हमारे लिए आसान हो जाता है। यहाँ पर itching होगा चूंकि एलर्जिक है ना, केस स्टडी में ये बहुत ही बड़ा क्लू पॉइंट होगा। इसके अलावा रोपी डिस्चार्ज, तो वाटरी डिस्चार्ज तो होता है लेकिन हल्का सा ज्यादा थिकनेस में होता है, तो इसलिए उसको रोपी डिस्चार्ज। रोपी डिस्चार्ज जब कहे तो हमारे लिए उस समय ऑप्शन में देखने वाली बात होती है, क्योंकि नीट में कई बार केस स्टडीज इसी बात को लेकर के बनाया गया है। तो ropy discharge from the eye seen in, तो फ्लैक्टेनुलर कंजंक्टिवाइटिस नहीं, ये तो टाइप फोर हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन है जो स्टैफ और ट्यूबरक्लोसिस के मामलों में देखने को मिलता है। Type four hyper sensitivity reaction. Swimming pool conjunct नहीं, ये भी नहीं है। स्प्रिंग कैटरा यही है नाम, इसका मिजनोमर है, ये एक्चुअल में Vernal Keratoconjunctivitis है। बाकी एपिडेमिक आप समझ सकते हैं हाईली कॉन्टेजियस ये मामले होते हैं और यह वायरल एडिनोवायरस की वजह से होने वाली समस्या होती है। स्विमिंग पूल कंजंक्टिवाइटिस यह मामले क्लेमाइडिया की वजह से होते हैं, तो आगे हम डिस्कस करेंगे इसमें। एम्स में एक बार क्वेश्चन पूछा गया है Six year old male presented with complain of itching in both eyes. अब आप समझ सकते हैं itching एक बड़ा ही पॉइंट यहाँ पर मिला। On examination conjunctiva is muddy, ठीक है, यहाँ पर एडिमा हो गया होगा। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन दर्शाया गया, लेकिन यहीं से हमारे सामने ये बात खुल जाती है Vernal Keratoconjunctivitis का। एडिनो वायरल जब होगा तो वहां पर हेमरेजिक मामले होंगे। ज़ेरोप्थैल्मिया अपने आप में अलग ही मामला होता है, वहां पर स्कैरिंग जैसे मामले होंगे, ड्राइनेस होगा। यहाँ पर टाइप फोर हाइपर सेंसिटिविटी के रिस्पॉन्स हमें ऑप्शन वन में देखने को मिलेगा, जिस पर हम आगे आपके साथ डिस्कस करेंगे। अब सवाल ये उठता है कि पेशेंट के सिम्टम्स तो पता चल गए, रोपी डिस्चार्ज है, itching है, रेडनेस है, वो सारी चीजें हमें समझ में आ गई। साइन क्या क्या देखने को मिलेंगे? तो कॉर्निया के आसपास में हम देख सकते हैं superficial punctate keratitis, shield ulcer वहां पर डेवलप हो सकता है, शील्ड अल्सर, जबकि शील्ड कैटरेक्ट जैसे टर्म्स जो होते हैं वो एटॉपिक डर्मेटाइटिस में हमें देखने को मिलेंगे। यहां पर यहां पर अपर लिम्बस के हिस्से में कर्ड व्हाइट लाइन जो कि स्यूडो जेरोंटॉक्सॉन कहा जाता है वो देखने को मिल जाता है। स्यूडो जेरोंटॉक्सॉन, इसको लेकर के नीट में क्वेश्चन पूछा गया है। सवाल यह भी है शील्ड अल्सर क्यों डेवलप होता है? तो यहां पर जो पूरा का पूरा कंजंक्टाइवा से लेकर कॉर्निया तक इन्वॉल्व हुआ है उसकी वजह से आप देख सकते हो ऊपर की ओर पैपिली, ये जो लिम्फोसिटिक इन्फिल्ट्रेशन की वजह से आउटग्रोथ होते हैं, बम्पी आउटग्रोथ जो देखने को मिल रहा है, ये लगातार रगड़ करने की वजह से यहां पर शील्ड अल्सर डेवलप कर सकते हैं। ड्राइनेस यहां पर देखने को मिल सकता है। ब्लड वेसल्स आप समझ सकते हैं वहां पर उनके इन्फिल्ट्रेशन की वजह से यहां पर जो इन्फिल्ट्रेशन होगा ब्लड वेसल्स से, वहां पर जो डैमेजिंग इफेक्ट्स होंगे उसके बाद कॉर्नियल स्कैरिंग जैसे मामले यहां पर इन्वॉल्व हो सकते हैं। लिम्बस के हिस्से में, जैसे कि मैंने आपको बताया था, ऊपरी हिस्से में या निचले हिस्से में यहां पर आप देख सकते हैं लिम्बाइटिस जैसे मामले, जिसमें ऊपर की ओर कर्ड व्हाइट लाइन जो हमने देखा था उसको स्यूडो जेरॉनटॉक्सॉन का नाम दिया था। तो शील्ड कैटरेक्ट कब कहेंगे, कहां होता है, शील्ड अल्सर कहां पर होगा, पता होना चाहिए। सुपरफिशियल पंक्टेट केराटाइटिस, यहां पर हम देख सकते हैं इस तरीके से कॉर्निया का जब इन्वॉल्वमेंट होगा तो पंक्टा, सुपरफिशियल पंक्टेट केराटाइटिस जैसे मामले देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा कंजंक्टाइवा के हिस्से की ओर अगर देखें इस हिस्से में तो क्या देखने को मिलेगा, यहां पर कॉबल स्टोन पैपिला कंजंक्टाइवा में आप देख सकते हैं, पैल्पेब्रल कंजंक्टाइवा के इस पार्ट में फ्लैट टॉप्ड, ये देखें उभरा हुआ फ्लैट टॉप्ड ये पैपिली देखने को मिल रहे हैं। इन्हीं की रबिंग की वजह से शील्ड अल्सर वहां पर कॉर्निया में डेवलप हो सकता है, क्योंकि उभार जो है ये कॉर्निया को रगड़ खाने की वजह से हो सकता है। ये पैल्पेब्रल हिस्से में देखने को कॉबल स्टोन लाइक अपीयरेंस मिल रहा है। इसके अलावा ये लिम्बस के हिस्से में हाइपरट्रॉफी जो सुपीरियर लिम्बल कंजंक्टाइवा का देखने को मिल रहा है, ये हॉर्नर ट्रांटा डॉट्स कहलाता है। ये व्हाइट नोड्यूल्स हैं जो अपर लिम्बस के क्लोज्ड एरिया में देखने को मिलेंगे। यहां पर यूस्नोफिल्स का कलेक्शन मिल सकता है। इसके अलावा यहां पर देख सकते हैं कंजंक्टाइवा में स्वेलिंग देखने को मिल सकता है। कंजंक्टाइवल साइन को एक बार कवर करेंगे। कॉबल स्टोन अपीयरेंस जो पल्पेब्रल कंजंक्टाइवा में फ्लैट टॉप्ड पैपिला जो रब करने की वजह से शील्ड अल्सर डेवलप करा सकता है, नीट में पूछा गया है।
हॉर्नर ट्रांटा स्पॉट्स हमने देखा था ना, अपर लिम्बस के पार्ट में hypertrophy of superior limbal conjunctiva जो व्हाइट नोड्यूल्स के तौर पर हमें देखने को मिला था, जो इओसिनोफिल्स का कलेक्शन रखता है। एम्स में पूछा गया question incorrect regarding vernal keratoconjunctivitis except, तो क्या यहाँ पर फॉलिकुलर हाइपरट्रॉफी होता है? नहीं, ध्यान रहे यहाँ पर पेपिलरी हाइपरट्रॉफी होता है। फॉलिकुलर जो होता है वो आमतौर पर फॉर्निक्स के हिस्से में होगा, जो एफ से एफ के तौर पर याद किया जा सकता है। फॉर्निक्स में फॉलिकुलर हाइपरट्रॉफी देखने को मिलेगा। यहाँ पर पैल्पेब्रल पार्ट ज्यादा इन्वॉल्व होते हैं तो उसे पी से पी याद कर सकते हैं, पेपिलरी हाइपरट्रॉफी होगा। फॉलिकुलर वाले जो मामले थे वो वायरल या क्लेमाइडिया के मामलों में देखने को मिलेंगे। ये बैक्टीरिया के मामलों में पेपिलरी हाइपरट्रॉफी हो सकती है या फिर एलर्जिक कॉजेज की वजह से, तो पेपिलरी हाइपरट्रॉफी होगा। ये गलत स्टेटमेंट है इसलिए हमने इसको देखा, ये गलत है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट की बात हो रही थी। अच्छा, यहाँ पर अगर करेक्ट कहा जाए तो फिर सेकंड ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। बाकी अगर मल्टीपल फॉल्स स्टेटमेंट देख रहे हैं तो फिर हम उसके आधार पर देख सकते हैं। सेकंड स्टेटमेंट माल, uh, hallmark is presence of cobble stone papillae, बिल्कुल ठीक बात है। पेपिलरी हाइपरट्रॉफी में हमने क्या देखा था? कॉबल स्टोन अपीयरेंस, जो पैल्पेब्रल कंजंक्टाइवा में पेपिलरी हाइपरट्रॉफी की वजह से हो रहा था। माइल्ड itching यहां पर होता है क्या? नहीं, माइल्ड itching नहीं हुआ, सीवियर itching होगा, हमने पहले यही देखा था। क्या ये टाइप फोर हाइपर, नहीं, ये भी बात गलत है। तो टाइप फोर हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन नहीं होगा या टाइप वन हाइपर सेंसिटिविटी का रिएक्शन होगा। तो ओवरऑल हम ट्रू एंड फॉल्स करके अब क्वेश्चन जो पूछे जा रहे हैं उसके आधार पर हम देख सकते हैं ट्रू स्टेटमेंट सेकंड ऑप्शन है, बाकी सारे फॉल्स ऑप्शन यहां पर दिए गए हैं। और क्या सही होना चाहिए वो भी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। पीजीआई में पूछा गया question, feature of vernal keratoconjunctivitis is are, तो पेपिलरी हाइपरट्रॉफी बिल्कुल ठीक बात है, रट लीजिए। या फॉर्निक्स के लेवल पर जो होता है वो क्लेमाइडिया और वायरल कॉजेज की वजह से होता है। क्या यहाँ पर हर्बर्ट्स पिट बनेगा? नहीं, यहाँ पर हर्बर्ट्स पिट हम आगे डिस्कस करेंगे। क्या यहाँ सिलेरी कंजेशन? नहीं भाई, यहाँ पर या तो कंजंक्टाइवा होगा या कॉर्निया होगा, तो हॉर्नर ट्रांटा स्पॉट यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर एक स्टेटमेंट पूछा गया है, Maxwell Lyons sign is a feature of, तो वो एक्चुअल में एक स्पेशल साइन के तौर पर देखा जाता है जो कोagulated कोपियस डिस्चार्ज जो स्यूडो मेम्ब्रेन का फॉर्मेशन करता है उसकी वजह से स्प्रिंग कैटरा, कैटरा या फिर हम Vernal Keratoconjunctivitis के मामलों में देखने को पाते हैं। ट्रैकोमा में ये नहीं होता है। एपिडेमिक जो मैंने आपसे कहा था एडिनोवायरसेस, उसकी वजह से भी नहीं होगा। आगे हम पढ़ेंगे एकेंथोमीबा की वजह से केराटाइटिस के मामले, उसमें भी ये चीज़ें नहीं देखने को मिलेंगी। अब सवाल ये है कि ये जो पूरा का पूरा जो हम रिस्पॉन्स देख रहे हैं, जहां पर कई तरीके से रेडनेस हो रहा है, बाकी सारे इन्फ्लेमेटरी मीडिएटर जो सेल्स होते हैं वो बुलाए जा रहे हैं, स्कारिंग हो रहा है, अल्सर हो रहा है, वो सारी चीज़ें कैसे होंगे उन सारी चीज़ों को देखने के लिए सबसे पहले हम टाइप वन हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन के बारे में सोचेंगे। टाइप वन हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन जिसमें मैंने आपसे कहा था ना कि तुरंत ही बॉडी का रिस्पॉन्स होता है, कोई एलर्जन आया नहीं, विद इन फाइव मिनट्स बॉडी का रिस्पॉन्स स्टार्ट हो जाता है। और वो भी मैंने कहा था nasal discharge, redness of eye, itching, इस तरीके की चीजें होंगी। तो कोई एलर्जन, चाहे वो पॉलन हो या डस्ट हो, उसको आया मैक्रोफेजेस जैसे एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स ने उसके एंटीजन को अपने सरफेस पर लिया, जिसको रीड करता है टी एच टू सेल्स। ये सारी चीजें हम पैथोलॉजी में पढ़ते हैं। अगर हम खुराना की बुक में देखेंगे तो वो भी वहां पर भी ये स्टेटमेंट मिल जाता है, लेकिन अगर एक बार देख लें पैथोलॉजी के इस कॉन्सेप्ट को तो काफी आसान हो जाएगा। जब ये टी एच टू सेल इस एंटीजन को पहचान लेता है तो फिर साइटोकाइंस को रिलीज करता है, बाकी सारे सेल्स को बुलाता है। कैसे? I L four को रिलीज करके मोनोसाइट्स जो फर्दर मैक्रोफेजेस में कन्वर्ट हो जाएंगे उनके लिए सिग्नल पहुंच जाता है। I L five के द्वारा ईओसिनोफिल्स को बुलाया जाता है। ये चीज़ें याद रहे। टाइप वन हाइपरसेंसिटिविटी रिएक्शंस में कौन से साइटोकाइंस रिलीज करके किसको बुलाया गया है, ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है, क्योंकि यहीं से रट लेंगे पैथोलॉजी का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। टाइप वन हाइपरसेंसिटिविटी रिएक्शन में I L four के द्वारा मोनोसाइट्स को बुलाया जाता है, मैक्रोफेजेस को बुलाया जाता है, I L five के द्वारा ईओसिनोफिल्स को बुलाया जाता है और सिक्स एंड थर्टीन के द्वारा बी सेल्स को बुलाया जाता है। बी सेल्स अपने आप को मैच्योर होते समय प्लाज्मा सेल्स में बदलते हैं और ये आई जी ई एंटीबॉडीज का प्रोडक्शन करना शुरू कर देते हैं। पहला इनकाउंटर अगर हुआ होगा तो बी सेल्स ने एंटीबॉडीज की थोड़ी संख्या बनाई और कुछ मेमोरी सेल्स भी यहाँ पर डेवलप हो गए, आई जी ई को बना करके कुछ मेमोरी सेल्स के तौर पर यहाँ पर, ताकि अगली बार अगर इनकाउंटर होता है तो तुरंत बॉडी रिस्पॉन्स पैदा कर दे। तो पहले राउंड में तो एंटीबॉडीज कम बने होते, लेकिन बाद में जो यहाँ मेमोरी बी सेल्स होंगे वो तुरंत मौका पड़ते ही तुरंत कन्वर्ट होंगे, तुरंत एंटीबॉडीज का प्रोडक्शन कर देंगे। और आप जानते हैं ये जो आई जी ई एंटीबॉडीज होता है वो जा करके मास्ट सेल के सरफेस पर बैठ जाता है और इस तरीके से बैठा हुआ यस एंटीबॉडीज जब कभी भी दोबारा एलर्जन आएगा तुरंत इसको अपने सरफेस पर लगाएगा, तुरंत अपने एंटीजेनिक जो साइट्स होती हैं वहां पर लगा करके तुरंत इसको डीग्रेनुलेट करना शुरू कर देगा, सिग्नल भेजना शुरू कर देगा, उसको कहेगा आप स्क्वीज करके तुरंत अपने भीतर से इन्फ्लेमेटरी मीडिएटर्स को बनाना शुरू कर दीजिए। और मास्ट सेल्स दो तरीके से अपने भीतर से इन्फ्लेमेटरी मीडिएटर्स को रिलीज करता है, कुछ ऐसे जो तुरंत रिलीज किए जाएंगे, कुछ ऐसे जिनको बनाने में थोड़ा टाइम लगता है। जैसा हम लोगों ने देखा था कि जब सिग्नल आ गया तो फिर जो एरेक्डोनिक एसिड जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन में पाई जाएगी वो प्रोस्टाग्लैंडिन और ल्यूकोट्राइन्स का फॉर्मेशन करना शुरू कर देती है। तो ल्यूकोट्राइन्स के फॉर्मेशन में थोड़ा समय लगता है, ये बात आप समझ सकते हैं। और यह बात हम लोगों ने इन्फ्लेमेशन में डिस्कस किया था, किस तरीके से एरेक्डोनिक एसिड और उसके बाद वहां पर डिफरेंट तरीके से प्रोसेस चलते हुए प्रोस्टाग्लैंडिन ल्यूकोट्राइन्स का फॉर्मेशन होता है और इसमें थोड़ा समय लग जाता है, लेकिन तुरंत ये अपने भीतर से बने हुए हिस्टामिन को तो रिलीज कर ही सकता है। तो री एक्सपोजर होते ही मास्ट सेल यहाँ पर तुरंत स्क्वीज करना शुरू कर देता है, अपने भीतर से जितनी भी चीज़ें होंगी उसको निकालना शुरू कर देता है। तो अगर हम चाहते हैं इस तरीके के रिस्पॉन्स ना हो तो मास्ट सेल को स्टेबल बनाए रखना होगा। मतलब क्या, स्टेबल बनाए रखिए, वो स्क्वीज करके अपने भीतर से कंटेंट ना निकाल सके। तो ऐसे मामलों में हम मास्ट सेल के डीग्रेनुलेशन को रोकेंगे, तो ये एक तरीका हो सकता है। दूसरी बात यह है कि अगर इसने गलती से निकाल ही दिया है तो हिस्टामिन जो निकला हुआ है उसका एक्शन ना होने दें, यानी एंटी हिस्टामिनिक्स देंगे। तो एंटी हिस्टामिन्स कौन से होंगे? वो किस तरीके से काम करेंगे उसके बारे में भी हम देखेंगे। ये हिस्टामिन पहले से बने हुए होते हैं, 5 से 7 मिनट के भीतर इसका रिस्पॉन्स आना शुरू हो जाता है। इतना नहीं, वो सीरोटोनिन को भी रिलीज करना शुरू कर दिएगा। तो प्रीफॉर्म्ड में हिस्टामिन और सीरोटोनिन आते हैं, नया बनाना पड़ता है, थोड़ा समय लगता है, 2 घंटे के बाद जो अगला रिस्पॉन्स आता है, जो शुरुआती दौर में हिस्टामिन और बाकी सारे सीरोटोनिन के द्वारा होता है, थोड़ी देर बाद ये पीछे से जो बनना शुरू हो गया है, समझ रहे ना, प्लाज्मा मेम्ब्रेन ने बनाना शुरू कर दिया है ल्यूकोट्राइन्स को, जिसमें leukotriene B four, C four, D four उनके लेवल पर, sorry A four, C four, D four, तो वो जो leukotrienes A four, C four, D four बनना शुरू हो गया, वो 2 आवर्स से लेकर 24 आवर्स तक इन्फ्लेमेशन का जो रिस्पॉन्स होगा उसके लिए। तो इसको रोकना अगर हम चाह रहे हैं तो ल्यूकोट्राइन रिसेप्टर के एंटागोनिस्ट देंगे, ताकि ल्यूकोट्राइन्स अगर रिलीज हो ही गया है तो अपने रिसेप्टर पर जाकर के काम ना कर सके। इसी तरीके से हिस्टामिन अगर रिलीज हो ही गया है तो जाकर के अपने रिसेप्टर्स पर काम ना कर सके, तब हम इसके द्वारा होने वाले जो बॉडी का वायलेंट रिस्पॉन्स है उसको रोक पाएंगे। तो अगर ट्रीटमेंट के लेवल पर बात करें, तुरंत तुरंत अगर करना है तो हम चाहेंगे कि इन्फ्लेमेशन का सिग्नल ना पहुंचे, स्टेरॉइड दे दीजिए। अगर पहुंच गया है तो उसको काम ना करने दीजिए, जैसे एंटी हिस्टामिन्स हो गए, उनके लेवल पर रोक दीजिए। इस तरीके से हम काम करेंगे, सिग्नल जाना ही ना पाए, एक दूसरे को खबर पड़ने ना पाए, जो एक दूसरे में जो बुला रहा है ना इंटरल्यूकिन्स के रिलीज करने की वजह से, इंटरल्यूकिन 4, 5, 6 एंड 13 इस तरीके के जो रिलीज किया जा रहा है उनके सिग्नलिंग प्रोसेस को रोक दिया जाए। इस तरीके की कोशिश हम स्टेरॉइड के द्वारा करते हैं। अगर सिग्नल चला ही गया तो हिस्टामिन जहां रिलीज हो रहा है उसके एक्शन को ना होने दें, एंटी हिस्टामिन्स दे सकते हैं। इसके अलावा इम्यूनोमॉड्यूलेटर्स दे सकते हैं, जिसमें हम साइक्लोस्पोरिन्स और टैक्रोलिमस देते हैं। वो तभी देते हैं जब एंटी हिस्टामिन्स काम ना कर पाए, तभी हम इसको ट्राई करते हैं। प्रोफाइलैक्सिस के तौर पर क्या-क्या दे सकते हैं? मास्ट सेल के स्टेबलाइजर दिए जा सकते हैं। मास्ट सेल्स के स्टेबलाइजर यानी वो मास्ट सेल्स को स्टेबलाइज किए रहें, डीग्रेनुलेट ना होने दें। ऐसे तरीके तब अपनाएंगे जब हमें प्रोफाइलैक्सिस की बात हो। एक बार अगर वो डीग्रेनुलेट करके अपने भीतर से हिस्टामिन को रिलीज कर दिया तब इसका कोई रोल नहीं होता है। प्रोफाइलैक्सिस में इसका रोल होगा। मास्ट सेल को स्टेबलाइज करने की जिम्मेदारी ये सोडियम क्रोमोग्लाइकेट का होता है। इसी तरीके से कुछ ऐसे भी ड्रग्स हैं जो मास्ट सेल को स्टेबलाइज भी करते हैं और एंटी हिस्टामिनिक्स इफेक्ट भी रखते हैं, डुअल एक्शन होता है। तो उसमें कीटोटिफैन, ओलोपैटाडिन, एजिलास्टिन, एपिनास्टिन, बिपोटास्टिन, तो ये कई सारे नाम ये सेकेंड जनरेशन एंटी हिस्टामिन्स हैं जिनका एक एडिशनल पार्ट मास्ट सेल्स को स्टेबलाइज करने का भी देखा गया है। तो इस वजह से ये बहुत अच्छे ड्रग हैं जो प्रोफाइलैक्सिस में अच्छा रिस्पॉन्स दर्शाते हैं। सवाल पूछा गया treatment of vernal keratoconjunctivitis include all except, तो स्टेरॉइड देंगे, बिल्कुल देंगे, क्रोमोग्लाइकेट देंगे, बिल्कुल देंगे, प्रोफाइलैक्सिस के दौरान दिया जाता है, ओलोपैटाडिन ये भी देंगे, बिल्कुल देंगे, ये प्रोफाइलैक्सिस के दौरान देते हैं। क्या एंटीबायोटिक्स की जरूरत है? नहीं है, क्योंकि ये पूरा पूरा मामला एलर्जी के अगेंस्ट है, इस वजह से देने की कोई आवश्यकता नहीं होती है। अगले लेक्चर में हम बात करेंगे फ्लैक्टेनुलर कंजंक्टिवाइटिस के बारे में।